Hello friends, welcome back to my channel. तो नियोजित शिक्षक के हड़ताल पे शिक्षा मंत्री का एक बार फिर से बड़ा बयान आया है कि अभी जो है कोरोना की वजह से शिक्षकों से कोई वार्ता नहीं हो सकता है। तो वैसे में शिक्षा मंत्री ने नियोजित शिक्षकों से अपील की है कि वो हड़ताल से वापस लौट जाएँ, क्योंकि स्थिति बहुत गंभीर है। कोरोना की वजह से पूरा देश जो है एकदम बहुत ज़्यादा परेशान है और ऐसे में शिक्षा मंत्री का कहना है कि नियोजित शिक्षकों का हड़ताल पे रहना सही नहीं है। उनसे अपील की है कि हड़ताल तोड़कर शिक्षक काम पर वापस आ जाए और जैसे ही इससे निपटते हैं, स्थिति जो है सामान्य होगी तो फिर मैं नियोजित शिक्षकों का जो मांग है उस पर विचार किया जाएगा, उनसे वार्ता भी की जाएगी। नियोजित शिक्षकों शिक्षकों से शिक्षा मंत्री ने की काम पर लौटने की अपील। आप देख रहे हैं न्यूज़ बिहार झारखंड न्यूज़ चैनल का ये है, जिस पे दिखाया जा रहा है कि शिक्षा वार्ता के दौरान शिक्षकों की मांगों पर होगा विचार, ऐसा शिक्षा मंत्री कृष्णनंदन वर्मा जी का कहना है। तो अब देखना ये है कि शिक्षक शिक्षा मंत्री के बात को मान के काम पे लौटते हैं या नहीं। वैसे तो अभी सारा स्कूल भी लॉकडाउन होने की वजह से बंद ही है। तो मतलब एक बहुत बड़ा ये बयान, क्योंकि काफ़ी दिनों से ये लोग चुप्पी साधे हुए थे, न शिक्षा मंत्री का कोई बयान आ रहा था और न मुख्यमंत्री जी का। तो ऐसे में आया है एक बार फिर से इनका बयान कि कोरोना के कारण शिक्षकों से वार्ता संभव नहीं, नियोजित शिक्षक काम पर लौट जाए और स्थिति सामान्य होने के बाद उनसे वार्ता की जाएगी। ठीक है, नियोजित शिक्षकों से बाद में बात होगी जब स्थिति।